Hello everyone, so welcome back to another video. So guys, जैसे कि आप सबको पता है कि आपकी इधर UPSC EPFO की CLASSES चलाई जा रही हैं, तो उस क्लास में हमारा टॉपिक चल रहा है डैट जो Industrial Relation and Labour Laws. ये जो टॉपिक है आप सबके लिए न्यू टॉपिक है, तो आज इसका लेक्चर नंबर 5 है जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं it's third code number that is your social security code 2020। Guys आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि हमारे एक तरह से इधर बहुत ज्यादा सेंट्रल लॉ से रिलेटेड हो लेबर। अब जब हमारी एक तरह से कमीशन होती है, लेबर कमीशन जो होती है, सेकंड लेबर कमीशन होती है अंडर द रविंदर वर्मा जी, उन्होंने सजेशन दी कि 44 लॉज को आप 5 में कंसोलिडेट कर दो, लेकिन एट द एंड 2019 में उसको 4 के अंदर कंसोलिडेट कर दिया गया। तो आज उसमें से इसका थर्ड कोड है। एक वीडियो एक और आएगी इसके बाद जिसमें हम फोर्थ कोड डिस्कस करेंगे और कुछ मिसलिनियस टॉपिक रहेंगे इसके रिलेटेड, वो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो गाइस बिना टाइम वेस्ट करते हुए आगे बात करते हैं। गाइस ये सब कुछ मैं आपको बता चुका हूं, एक बार फिर से रिपीट करता हूं क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड आप सबको बता दूं। मैंने बताया कि लेबर रिफॉर्म कॉन्करेंट लिस्ट के रिलेटेड है। फिर उसके मैंने बताया था that national commission on labour जब 2002 में हुई थी under the leadership of Ravinder Verma, उन्होंने रिकमेंड किया था कि आप सेंट्रल लॉज को एक तरह से इन 5 सेक्शंस में कंसोलिडेट कर दो। लेकिन एट द एंड 2019 में क्या किया गया, 2019 में सिंपली इन 4 में कंसोलिडेट कर दिया गया। अब 4 में कंसोलिडेट किया जिसमें से कोड ऑफ वेजेस जो है 2019 में पास हुआ और जो बाकी तीनों हैं दैट जो इंडस्ट्रियलाइजेशन कोड जिसमें हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कशन की, आज का टॉपिक है जो सोशल सिक्योरिटी कोड, लास्ट है दैट जो occupational safety health and working condition, ये तीनों के तीनों 2020 में पास हुई। लेकिन अभी तक आपको मैं बता दूं ये इंप्लीमेंट नहीं हुए हैं। ये चीज आपने याद रखनी है, ये अभी तक इंप्लीमेंट नहीं हुए हैं, ये इंप्लीमेंट अभी होने बाकी है क्योंकि इनके रूल्स एंड रेगुलेशन एक तरह से फॉर्मुलेट अभी हो रहे हैं। जब इनके properly rules and regulation formulate हो जाएंगे तो ये इंप्लीमेंट भी हो जाएंगे। तो चलो गाइस आगे बात करते हैं सोशल सिक्योरिटी के रिलेटेड। देखो सोशल सिक्योरिटी है क्या, हम बात करते हैं, हमारा जो टॉपिक है दैट इज industrial relation and labour laws. आपको पता है कि हम इस जो स्पेसिफिक टॉपिक है इसमें हम रिलेशनशिप पढ़ रहे हैं एक एम्प्लॉय एंड एम्प्लॉयर के बीच में, उनके बीच में जो डिस्प्यूट्स हैं उनको कैसे रिड्यूस किया जाए ताकि जितनी भी नीड्स हैं एक एम्प्लॉय के वो सारे के सारे फुलफिल हो जाए। अब एक जो एम्प्लॉय है वो ये भी डिमांड करता है कि उसकी एक तरह से सिक्योरिटी भी रहे, उसको एक जॉब सिक्योरिटी तो रहे, साथ में जब उसकी एक तरह से रिटायरमेंट हो जाए या मे बी उसकी किसी भी रीजन के कारण कोई डेथ हो जाती है, कोई एक तरह से कुछ भी अनहोनी हो जाती है, तो उस केस में उसके पास कुछ सिक्योरिटी भी होनी चाहिए कि उसकी फैमिली एक तरह से उसके बिना या उसके अगर कोई प्रॉब्लम हो जाती है, उसको कोई एक से डिजीज हो जाता है हाँ, जानलेवा, तो उसके साथ वो जी सके।
तो उस सिक्योरिटी के बारे में आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। इसमें हम पढ़ेंगे सम ईपीएफ के बारे में, दैट जो एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड आप सबको पता होगा, ये आपके लिए एक सिक्योरिटी का फंक्शन रहता है। दूसरा हम पढ़ेंगे ग्रेचुटी के बारे में। ग्रेचुटी आपको पता है ये एक तरह से एक एम्प्लॉयर के तौर पे एक ग्रेचुटी रहती है कि हाँ सर आपने हमारी कंपनी को इतने साल अपनी सर्विस प्रोवाइड की है, तो एक तरह से थैंक्स होता है अपने एम्प्लॉय की प्रति। इसमें हम बात करेंगे आपकी मैटरनिटी लीव्स के बारे में, मैटरनिटी लॉस के बारे में, वो सब कुछ इधर डिस्कस करेंगे। गवर्नमेंट ने क्या क्या इसके लिए सोशल सिक्योरिटी निकाली है कि हाँ जब एक गर्भवती महिला है तो उस टाइम पे उसको क्या क्या एक तरह से बेनिफिट्स मिल सकते हैं। और भी कुछ जो आपको सोशल सिक्योरिटी में मिलते हैं, आपकी एक तरह से सर्विस के टाइम पे आपको जो सिक्योरिटीज मिलती है, वो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो सबसे पहले इसका कुछ बेसिक पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। कहता है the code of social security 2020 is a code to amend and consolidate the laws relating to the social security with the goal to extend social security to all employees, either in the organized or unorganized or any other sectors. अब इसमें एक और चीज पकड़ना, आपको मैं बता दूं, इस कोड से पहले जितने भी लॉज थे उनमें क्या था, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर्स को एक तरह से कवर अप नहीं किया जाता था। लेकिन इस कोड के बाद से अब इन्होंने अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर्स को भी एक तरह से रिकॉग्निशन दे दी है। उन्होंने कह दिया कि सोशल सिक्योरिटी का प्रोस्पेक्ट एक तरह से अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में भी काम करेगा, लेकिन कुछ थ्रेशोल्ड रखे हैं, वो आगे हम डिस्कस करेंगे। मे बी दस एम्प्लॉय चाहिए, मिनिमम ट्वेंटी एम्प्लॉय चाहिए, वो आगे मैं आपको बताने वाला हूं। क्लियर है? आगे बात करते हैं, कहते हैं social security refers to the protection measures provided to workers to ensure health care, income security in case of certain contingencies such as old age, such as maternity, such as accident. जो अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया, मे बी कुछ सर्विस के टाइम पे उनके साथ कोई एक्सीडेंट हो सकती है, अनहोनी हो सकती है, मैटरनिटी लीव्स हो सकती हैं, ओल्ड एज आपका, ये सब कुछ आपका सोशल सिक्योरिटी के रिलेटेड आ जाता है। आगे देखते हैं, देखो गाइस मैंने आपको बोला हुआ क्या, जो आपके 29 लॉस थे, ठीक है, आपको याद होगा मैंने हर एक वीडियो में ये चीज रिपीट की है। 29 लॉज जो थे उनको चार कोड में एक तरह से हमने कंसोलिडेट कर दिया है। आज हमारा थर्ड कोड नंबर है। अभी फर्स्ट कोड अगर हम डिस्कस करें सर, हमारा फर्स्ट कोड था वेज कोड के रिलेटेड। वेज कोड में हमने पढ़ा सर चार कोड थे, हमने उसमें चार कोड को कंसोलिडेट किया था, टोटल फोर कोड थे उसमें। फिर हमने ला, लास्ट वीडियो जो डिस्कस की डेट जो Industrial Relation, उसमें क्या डिस्कस किया सर, उसमें तीन कोड थे जिनको कंसोलिडेट करके एक Industrial Relation कोड बनाएगा। अब बात करते हैं ये उस कोड ऑफ सोशल सिक्योरिटी है, तो इसमें कितने कोड है, दैट इज नाइन। नाइन कोड्स को कंसोलिडेट करके सोशल सिक्योरिटी कोड 2020 बनाया गया है। और ये नाइन के नाइन आपको नाम पता होना चाहिए। पहला आपका कंपनसेशन, फिर आपका स्टेट इंश्योरेंस, फिर आपका provident fund, employment exchange, maternity benefit, gratuity, sign worker welfare, building and other construction worker, unorganised worker social security code. ये नौ के नौ इन्होंने सेक्टर्स को एक तरह से ज्वाइन करके कौन सा कोड बनाया? Code of social security 2020। Clear है गाइस? अब आगे डिस्कस करते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स। देखो जैसे कि आपको याद होगा Industrial Relations कोड जो 2020 था उसको एक तरह से लोकसभा में कब इंट्रोड्यूस किया गया था? That is in nineteen of September, same इसकी तरह, ठीक है। आपने याद रखना है इसमें लोकसभा में पास 22 सितंबर को हुआ, एक तरह से राज्यसभा में पास भी 23 सितंबर को हुआ। तीनों अगर मैं बात करूं जो आपका Industrial Relation था उसकी भी सेम डेट्स है। आपके मन में आओगे सर कितनी डेट्स याद रखें, आपने याद रखना है जितने भी Industrial Relation की भी लोकसभा में इंट्रोड्यूस सेवनटीन, सॉरी नाइनटीन सितंबर को हुआ, लोकसभा में पास बाईस सितंबर को हुआ, राज्यसभा में पास तेईस सितंबर को हुआ, उन्नीस बाईस तेईस उसमें भी सेम ही डेट है। तो ये इसमें आपको कोई सेपरेट डेट याद करने की जरूरत नहीं है। आगे बात करते हैं कहां कहां आपको ये Social Security एक तरह से एप्लीकेबल है। पहला बोलता है social security is applicable to every establishment subject to a minimum threshold of employees employed therein. अब ध्यान से सुनना, कहता है ये जो Social Security कोड है ये हर एक एस्टेब्लिशमेंट, हर एक ऑर्गेनाइजेशन में एप्लीकेबल है जहां पे उन्होंने मिनिमम, देखो ये मिनिमम टर्म जो है ना ये अभी तक डिफाइन नहीं की गई कि हाँ 20 मेंबर चाहिए, 10 मेंबर चाहिए, 15 चाहिए, तो ये मिनिमम अभी रूल्स एंड रेगुलेशंस अभी आने हैं, उसमें एक तरह से प्रॉपरली स्पेसिफाई किया होगा। तो ये मिनिमम जब थ्रेशोल्ड एक तरह से फुलफिल हो जाएगी तो जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस में उससे ज्यादा एम्प्लॉयज होंगे उन्हें उनके ऊपर ये लागू हो जाएगा। दूसरी चीज, Social Security जो हमारा है ये लागू किन किन पे होगा, shall be required to register within such time in such a manner, मतलब एक रजिस्टर ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर ही होगा, वो एक तरह से अपने आप को रजिस्टर कराना चाहिए, अपने रिकॉर्ड्स प्रॉपर मेंटेन करता होना चाहिए, एक तरह से जो वेजेस पेड है लीव के रिलेटेड एक तरह से जो प्रॉपरली उनकी जो स्लिप्स होती है वो इलेक्ट्रॉनिकली निकलनी चाहिए और रिटर्न भी वो फाइल करता होना चाहिए वो ऑर्गेनाइजेशन, तभी उन ऑर्गेनाइजेशन पे ये एप्लीकेबल है। देखो क्वेश्चन किस तरह आएगा, आपको पता है कि यूपीएससी लेवल का एग्जाम है, आपने इस क्वेश्चन देखा होगा यूपीएससी में बड़ी इस तरह के क्वेश्चन आते हैं कि which of the following statement is correct, which of the following statement is not correct regarding the social security. तो आपको पता होना चाहिए सर Social Security कहां कहां एप्लीकेबल है। सर एक मिनिमम थ्रेशोल्ड उसका फुलफिल होना चाहिए, सर एक तरह से वो रजिस्टर होना चाहिए, सर वो अपना मेंटेन करना चाहिए अपना रिकॉर्ड्स एंड रजिस्टर, सर आ, वो अपनी वेज स्लिप एक तरह से इशू करते होना चाहिए, सर वो अपनी रिटर्न भी इलेक्ट्रॉनिकली एक तरह से सबमिट करता होना चाहिए। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो उसकी एप्लीकेबिलिटी के रिलेटेड सही रहेंगे। अब आगे बात करते हैं, आगे क्या आता है गाइस, ये आपको मैं बता दूं हमारा एक तरह से प्रॉपरली ऑनलाइन कोर्स चल रहा है जहां पे आपको ऑफ हो जाएगा, डेट 55% का ऑफ हो जाएगा, 3500 कंप्लीट कोर्स आपको EPFO का कराया जा रहा है ऑन I exam B dot com पे अगर आप लॉग इन करते हो, आपने सिंपली कोड यूज करना है IGCLASSES, ठीक है। अगर आप कोड यूज करते हो ना IGCLASSES, आपको 55% off हो जाएगा। आप इधर एक्सपीरियंस Faculty से पढ़ रहे हो, 9 टॉपिक्स है, 9 टॉपिक्स से आप देख सकते हो डिफरेंट एट एट टीचर्स है इधर जो आपके इधर सारे के सारे कंपोनेंट कवर अप करवाने वाले हैं, along with your twenty MCQ, uh, 20 MCQ की जो आपकी, uh, प्रॉपर टेस्ट रहेगा वो भी है इसमें। आपको मैं बता दूं फुल Mock Test है इसमें, आपके 6 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रहेंगे, आपके 4000 क्वेश्चंस इसमें रहेंगे, सेक्शन टेस्ट और वीडियो लेसन और स्टडी नोट्स प्रॉपर्ली इसमें रहेंगे। आपको मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर दिया, आपने सिंपली उस लिंक को क्लिक करना है। आपको उधर प्रॉपर्ली अगर आप IGCLASSES का कोड यूज करते हो तो आपको 55% off हो जाएगा। आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं सोशल सिक्योरिटी का पहला कंपोनेंट, दैट्स your employment provident fund. Employment provident fund आप सबको पता है कि क्या है सर। प्रोविडेंट फंड क्या है सिंपली आपको मैं बता दूं, जैसे कि आपको पता होगा यार, प्रोविडेंट फंड सिंपली आपकी मंथली से, मंथली सैलरी से कुछ ना कुछ पार्ट एक, एक तरह से डिडक्ट होते रहता है। एक तरह से जो एम्प्लॉयर होता है वो भी अपनी एंड से कोई कंट्रीब्यूशन करता है, और एट द एंड आपको एक तरह से जब आपकी रिटायरमेंट होती है वो आपको एट द एंड मनी मिलती है, तो उसको हम बोलते हैं प्रोविडेंट फंड। अब एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड की अगर बात करें, बोलते हैं ये एप्लीकेबल कहाँ कहाँ है। आपने याद रखना है कि एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड हर एक उस ऑर्गेनाइजेशन में एक तरह से मेंटेन करना एप्लीकेबल है जहां पे 20 या 20 से ज्यादा एम्प्लॉयज एम्प्लॉयड। एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड कहां कहां एप्लीकेबल है। देखो एमसीक्यू यही तो आना है, आपसे पूछा जाएगा एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड के रिलेटेड क्या कहा गया है। आपने बोला सर एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड के रिलेटेड ये कहा गया है कि 20 के ऊपर अगर आपके एम्प्लॉय चल जाते हैं तो आपने एक तरह से उधर एक तरह से आपका जरूरी बन जाता है कि हर एक पर्सन की सैलरी से कुछ पार्ट उसका डिडक्ट करो और, अ, कुछ पार्ट खुद भी कंट्रीब्यूट करो और एट द एंड उसकी रिटायरमेंट के टाइम उसको वो पे कर दो। अगर बात करें इसके रिलेटेड कंट्रीब्यूशन कैसे रहती है प्रोविडेंट फंड, अगर एम्प्लॉयर की बात करें, ठीक है, तो एम्प्लॉयर की कंट्रीब्यूशन रहती है that he is liable to contribute 10% of the wages payable. मतलब जितनी भी वो वेजेस दे रहा है, फॉर एग्जांपल 6000 दे रहा है, तो 6000 का 10% कितना हो गया सर, 600 रुपया। तो 600 रुपया उसने हर एक एम्प्लॉय के लिए प्रोविडेंट फंड से निकालना है अपने एंड से। अगर मैं एम्प्लॉय के एंड से बात करूं तो एम्प्लॉय भी एक तरह से इक्वल कंट्रीब्यूशन ही करता है, लेकिन वो एक तरह से बता दूं 10% के ऊपर भी जा सकता है। फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर मैं एम्प्लॉयर की बात करूं, employer max to max 10% contribute कर सकता है, उसके लिए ऊपर लाइबिलिटी है कि उसने 10% एक तरह से कंट्रीब्यूट करना है। लेकिन एम्प्लॉय की बात करूं तो एम्प्लॉय एक तरह से 10% भी कर सकता है, और अगर वो चाहता है कि मैं अपनी सैलरी का मे बी 15% देना चाहता हूं, 20% देना चाहता हूं एज ए प्रोविडेंट फंड, वो कर सकता है। लेकिन ये चीज एक तरह से, अ, एम्प्लॉयर के ऊपर लागू नहीं करेगी। ये नहीं है कि एम्प्लॉय, अ, एम्प्लॉय बोल रहा है मैं 15%, अ, दूंगा अपनी सैलरी का तो तुम भी 15% दो, ठीक है। तो एम्प्लॉयर सिंपली 10% ही देगा, एम्प्लॉयर हमेशा 10% ही देगा। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखो हाईलाइट मैंने उन्हीं को किया जो इंपॉर्टेंट है।
अब कुछ इंपॉर्टेंट केसेस में आपको बता दूँ, कुछ इंपॉर्टेंट केसेस में सेंट्रल गवर्नमेंट में भी 12% भी बोल सकती है, तो उन केसेस में आपको मैं बता दूँ, आपको 10% के बजाय 12% एक तरह से कंट्रीब्यूट करना है। नेक्स्ट अगर बात करें, अगर आ, कोई भी इंप्लॉय एक तरह से फेल हो जाता है डिपॉजिट करने के लिए, आ, एक तरह से प्रोविडेंट फंड का पैसा नहीं निकाल पाता है, तो उसके ऊपर एक तरह से पेनल्टी लग सकती है according to law that is 1 lakh but also imprisonment of 1 to 3 years. तो ये याद रखना, दस हजार का जुर्म, एक लाख का जुर्माना सॉरी, और, और जेल कितने साल की, दैट जेल आपकी रहेगी 1 टू 3 इयर्स, तो वो डिपेंड करेगा। और अगर आप रिपीट करते हो तो no compounding is permitted for repeated offences, ठीक है। तो एक तरह से आपके ऊपर पेनल्टीज बढ़ती ही चलेंगी, ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। फिर से रिपीट करता हूं, ईपीएफ के रिलेटेड से ईपीएफ हमारा उधर लागू होगा जहां पे 20 से ज्यादा एक तरह से एम्प्लॉय होंगे, 20 या 20 से ज्यादा। सर ईपीएफ में एम्प्लॉयर 10% कंट्रीब्यूट करेगा, जो एम्प्लॉयर है वो भी 10% कंट्रीब्यूट करेगा, लेकिन अगर एम्प्लॉयर चाहता है कि मैं ज्यादा कंट्रीब्यूट करूं वो ज्यादा भी कंट्रीब्यूट कर सकता है, लेकिन एम्प्लॉयर के ऊपर एक तरह से वो लाइबिलिटी नहीं रहेगी, उसने 10% ही करना है। नेक्स्ट पॉइंट, अगर कोई एम्प्लॉयर एक तरह से ये जो ईपीएफ की मनी है डिडक्ट करना भूल जाता है तो उसके ऊपर पेनल्टी लग सकती है। कितनी लग सकती है सर? 1 लाख की पेनल्टी लग सकती है और एक साल से लेकर 3 साल के बीच के अंदर उसके ऊपर जेल भी हो सकती है। आगे बात करते हैं, अब बात होती है insurance corporation related, employ state insurance corporation related. अब ये कहां कहां एप्लीकेबल है अगर डिस्कस करें, ये एप्लीकेबल है in which 10 और more person are employed other than a seasonal factory. तो याद रखना, आपसे पूछा जाएगा एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन किसके ऊपर लागू है सर, जहां पे 10 या 10 से ज्यादा पर्सन एक तरह से एम्प्लॉयड है सीजनल फैक्ट्री को छोड़ के, ठीक है। ध्यान से सुनना, पिछले, अभी पिछले ईपीएफ में क्या बढ़ा सर, 20 बंदे। अब एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस में क्या बढ़ा सर, 10 बंदे। Establishment which carries a hazardous or life threatening occupation as notified by the central government in which even a single employee is employed. अब ध्यान से सुनना, अभी मैंने आपको बोला कि जिस ऑर्गेनाइजेशन में 10 या 10 से ज्यादा एक तरह से जो एम्प्लॉयज है एम्प्लॉयड हैं, उनको एक तरह से एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन में एप्लीकेबिलिटी बन जाती है। लेकिन साथ में अगर कोई ऐसी फैक्ट्री है जो लाइफ थ्रेटनिंग में है, मे बी क्रैकर्स की आप लगा लो, कोई केमिकल फैक्ट्री है जो एक तरह से आपके लंग्स को हार्म कर रही है, किसी को भी हार्म कर रही है, किडनी को हार्म कर रही है, ठीक है, तो उनके, उनको भी एक तरह से ये जो है इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन कराना जरूरी बन जाता है, चाहे उधर एक भी पर्सन काम क्यों ना। Third one, employee of plantation who has opted, और अगर कोई अपनी मर्जी से भी एक तरह से लेना चाहता है तो वो भी ले सकता है। तो ये तीन कंडीशंस हैं अगर आप एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन में अपने आप को एप्लीकेबल करना चाहते हो। नेक्स्ट बात करते हैं पर्पस, पर्पस ऑफ फंड। तो फंड का पर्पस मैंने आपको बता दिया, सिंपली यही होता है कि आपकी इंश्योरेंस हो जाती है, आ, कुछ अनहोनी पे आपको मेडिकल ट्रीटमेंट मिल जाएगा, अटेंडेंस मिल जाएगी, ठीक है, पेमेंट ऑफ फीस अलाउंसेस वगैरह आपको कॉर्पोरेशन एंड से मिल जाएगी, पेमेंट ऑफ सैलरीज लीव्स, इधर से आपकी सैलरीज लीव्स वगैरह भी निकाली जा सकती है इन इंश्योरेंस के थ्रू।
कंट्रीब्यूशन की बात करें, the contribution payable in respect of all the employer shall comprise contribution payable by the employer and employee. तो अगर बात करें कि इसमें जो कंट्रीब्यूशन रहती है तो सारे के सारे एक तरह से एम्प्लॉयर ही पे करेगा and employer shall recover the employer's contribution from the employer by deduction from his wages, और उसकी जो कंट्रीब्यूशन है वो उसके वेजेस से डिडक्ट कर सकता है। फेलियर टू पे दिस, तो अगर ऐसा फेल हो जाता है तो एम्प्लॉय के यार पकड़ो उसको, उसकी पॉकेट से निकाल लो, ठीक है, तो उसके खाते से निकाला जाएगा। आगे बात करते हैं ग्रेचुटी। अब आप सबने ग्रेचुटी के बारे में सुना होगा। देखो gratuity is just a thanks. आपको मैं ये बता दूं कि अपना आभार प्रकट करना, जो एक एम्प्लॉय है, सॉरी एम्प्लॉयर है, वो अपने एम्प्लॉय के प्रति थैंक्स प्रकट करता है कि हाँ तूने मेरी कंपनी को इतने साल दिए, इतने महत्वपूर्ण सर्विसेज दी, तो उसके रिलेटेड ग्रेचुटी एक तरह से आप कह सकते हैं गिफ्ट रहता है। तो क्या है ग्रेचुटी? अगर हम बात करें इसकी एप्लीकेबिलिटी भी 10 मेंबर के ऊपर चल गई तो ग्रेचुटी देना इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। Were employed on any of the preceding 12 months, पिछले 12 महीनों में से किसी भी एक महीने में अगर उसने 10 से ज्यादा एम्प्लॉयज थे तो ग्रेचुटी प्रोवाइड करना इंपॉर्टेंट बन जा, बन जाता है। Every factory, mine, oil field, plantation, port, railway company, इनके ऊपर तो लागू है ये पहले, ठीक है। आगे बात करते हैं, अब पेमेंट की क्या रहती है। पेमेंट के लिए याद रखना एक सबसे बड़ा चेंज आया है। क्या चेंज आया है? पहला याद रखना जो ग्रेचुटी है एम्प्लॉयज का वो होता है कि मिनिमम 5 साल तो आपने कंपनी को देने हैं, मिनिमम 5 साल आपने कंपनी को देने हैं। 5 साल के बाद आप जब टर्मिनेट किया जाते हो तो ग्रेचुटी बनती है। ये नहीं कि आपने 2 महीने काम किया तो 2 महीने बाद मैं ग्रेचुटी ले लूं, ऐसा नहीं। लेकिन जो सबसे बड़ा चेंज आया इस कोड के तहत वो ये आया, जो वर्किंग जर्नलिस्ट होते हैं उनका भी 5 साल हुआ करता था पहले, लेकिन इस कोड के बाद इसका मिनिमम टाइम कर दिया गया 3 साल। मतलब 3 साल के बाद आप ग्रेचुटी के लिए एप्लीकेबल बन जाते हो। अब कई केसों में एक तरह से जो 5 साल की एक तरह से कंप्लीट करना इंपॉर्टेंट नहीं है। लाइकवाइज डेथ अगर हो जाती है, लाइकवाइज डिसेबलमेंट हो जाती है सर्विस के दौरान, एक्सपायर हो जाता है आपका फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट, या happening of any such event as notified by the central government. तो मतलब कि फिर से मैं रिपीट करता हूं, गवर्नमेंट ने बोला आपकी मिनिमम सर्विस होनी चाहिए कंपनी को 5 साल की, और अगर आप वर्किंग जर्नलिस्ट हो तो आपको 3 साल की मिनिमम एक तरह से अपनी सर्विस प्रोवाइड करनी है, तभी आपको गिफ्ट मिल सकता है। ये थोड़ी है कि एक महीने किसी कंपनी में काम किया फिर ग्रेचुटी ले ली, दूसरे महीने दूसरी कंपनी में काम किया फिर ग्रेचुटी ले ली, ऐसा नहीं है। फिर बात होती है कुन, कुछ ऐसे केसेस हैं जहां पे 5 साल के भीतर भीतर ही आपको ग्रेचुटी मिल जाती है। दैट जो अगर कभी किसी के साथ किसी की डेथ हो जाती है, डिसेबलमेंट हो जाती है, तो उस केस में मिल जाती है। अब बात होती है ग्रेचुटी मिलती कितनी है, तो gratuity at the rate of 15 days wage of such number of days as may be notified by the central government based on the wages last drawn by the employer shall be payable for every complete year of the service of part thereof in excess of 6 months. मतलब कि हर पंद्रह दिन की वेज की बात हो रही तो इसका मतलब क्या हुआ देखो ध्यान से। कहता है हर छह महीने का आपको पंद्रह साल की एक तरह से सैलरी मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें बात करें आपकी एक महीने की हम सैलरी ले लेते हैं फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल चलो दस हजार ले लेते हैं, ठीक है, एक महीने की ले ली दस हजार, तो सर छह महीने की कितनी होगी? सर छह महीने की सैलरी होगी सर साठ हजार। तो मतलब कि आपको साठ हजार सैलरी तो मिलेगी, साथ में जो ग्रेचुटी है, ग्रेचुटी आपको मिल जाएगी मे बी मे बी पंद्रह दिन की कितनी होगी सर? पांच हजार। हाँ, तो मतलब हर छह महीने के लिए पांच हजार आपको मिल जाएगी, बारह महीनों की दस हजार मिल जाएगी, अठारह महीनों की एक तरह से आप पंद्रह सौ मिल जाएगी, सॉरी पंद्रह हजार मिल जाएगी। मतलब हर छह महीने जितने आपने काम किए हैं तो छह महीने की सैलरी में एक तरह से पंद्रह दिन की सैलरी आपकी एड ऑन हो जाएगी, ठीक है, जितनी आपने सर्विस उनको प्रोवाइड की है। आगे बात करते हैं मैटरनिटी बेनिफिट, ठीक है, तो मतलब कि एक तरह से वुमेन्स को क्या मैटरनिटी बेनिफिट्स रहते हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं। अब बात होती है किन किन के लिए एप्लीकेबल है, तो to every establishment being a factory, mine, plantation, इन सब के लिए एप्लीकेबल है। और इसमें भी टेन एम्प्लॉयज मिनिमम आपको चाहिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हो। तो बेनिफिट्स की बात कर लेते हैं, तो बेनिफिट्स बड़े इंपॉर्टेंट बन जाते हैं क्योंकि ये जो पॉइंट्स हैं ये आपने याद रखने हैं, उधर यही पूछे जाएंगे। पहला benefit, women shall not work in any establishment during the six weeks immediately following the day of a delivery। मतलब कि छह वीक, सिक्स वीक्स क्या हो गया सर? डेढ़ महीना, डेढ़ महीने तक एक तरह से उन्हें फ्री ऑफ कॉस्ट एक तरह से छुट्टी मिल जाती है, उनकी कोई सैलरी डिडक्ट नहीं होगी। तो उसमें क्या रहता है, उनकी डिलीवरी के बाद या मिसकैरेज के बाद या तो मेडिकल टर्मिनेशन के बाद उनकी प्रेगनेंसी के डेढ़ महीने की उनके पास एक तरह से छुट्टी उन्हें मिल सकती है, जिसमें उन्हें एक तरह से कोई भी उनकी जो सैलरी डिडक्ट नहीं की जाएगी। Women shall be entitled to the payment of maternity benefit at the rate of average daily wage for the period of her actual absence. मतलब कि पूरी की पूरी तनख्वाह मिलेगी उसे, कोई डिडक्ट नहीं होगी। Next, women shall be entitled to a ma- uh, maternity benefit of maximum 26 weeks, of which not more than 8 weeks shall precede the expected date of delivery. देखो 8 वीक्स हो गए सर 2 मंथ्स, ठीक है। कहता है मतलब कि प्रेगनेंसी के दौरान एक तरह से दो महीने पहले आप छुट्टी ले सकते हो, मतलब दो महीने से ज्यादा नहीं हो सकती, मिनिमम मैक्सिमम दो महीने, और टोटल 26 वीक्स। टोटल 26 क्या हो गया, पोस्ट प्रेगनेंसी भी और बिफोर भी, ठीक है। तो मतलब एक तरह से डिलीवरी के बाद और डिलीवरी से पहले एक तरह से आपके पास एक तरह से 26 महीने का, 26 वीक का सॉरी, आपके पास छुट्टी का एक तरह से रहता है मैटरनिटी बेनिफिट लेने का। दूसरी चीज, आपको मेडिकल बोनस भी मिलता है पैंतीस सौ रुपए अगर एक तरह से आपका जो एम्प्लॉय है आपको कोई भी प्रो प्री नेटल या पोस्ट नेटल आपको कोई भी सर्विस प्रोवाइड नहीं कर रहा।
अनदर, अगर, अ, इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया है, अगर आपका बच्चा जीते है पंद्रह महीने, ठीक है, एक साल तीन महीने, एक साल तीन महीने, जब तक बच्चा आपका एक साल तीन महीने का नहीं हो जाता तो तब तक एक तरह से वुमेन को टू ब्रेक्स दी जाती है दिन की, जिसमें वो मे बी एक घंटे का, वो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डिपेंड करता है, गवर्नमेंट एक घंटा भी दे सकती है, डेढ़ दो घंटे भी दे सकती है, जिसमें वो अपना टाइम उस बच्चे को दे सकती है। Next, the establishment in the 50 employees or such number of employees as may be prescribed by the central government are employed shall have the facility of crèche. तो जहां पे 50 एम्प्लॉयज के ऊपर चल गया तो वहां पे क्रेच फैसिलिटी प्रोवाइड करना भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर से रिपीट करता हूं, सिक्स, अ, सिक्स वीक्स की छुट्टी है डिलीवरी के बाद, 26 वीक है टोटल आपके पास, अ, before delivery and after delivery total, लेकिन 8 वीक पहले नहीं आप ले सकते। अ, मतलब अगर पो-, अ, प्री डिलीवरी की बात करें तो उसमें आपके पास, अ, मैक्सिमम मैक्सिमम 2, अ, मंथ्स है। नेक्स्ट बात करें, women shall be entitled to receive a medical bonus, 3500 का आपको मेडिकल बोनस भी मिल जाता है, और 2 ब्रेक्स आपकी रहती है जितने आपका बच्चा 15 महीने का नहीं हो जाता, और जहां पे 50 एम्प्लॉयज काम करें तो उधर फैसिलिटी ऑफ क्रेच भी प्रोवाइड करना इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं, कुछ नई डेफिनेशंस ऐड ऑन हुई हैं इस लॉ के तहत, that is unorganised worker, gig workers and platform workers. तो एक पढ़ लेते हैं इनके बारे में क्या बोला गया है। देखो, गिग वर्कर सिंपली वो हैं जो ट्रेडिशनल एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयर रिलेशनशिप से बाहर है, हटके। एग्जाम्पल इसकी होगी फ्रीलांसर्स। प्लेटफॉर्म वर्कर कौन हो गए? जो एक तरह से असेस करते हैं थ्रू ऑनलाइन, ठीक है, मतलब कि वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, जैसे कि आपने देखा जोमेटो, जोमेटो वाले का अगर मन होगा काम करने का तो वो काम करेगा, नहीं मन होगा काम करने का तो नहीं करेगा। आपने देखा ना, जोमेटो वाले ने देखना यार ऑर्डर लूं कि नहीं लूं, उसने सिंपली क्या करना है, एक्सेप्ट करना है। फॉर एग्जांपल मैंने इधर से जोमेटो ऑर्डर किया, अब उधर आसपास जितने भी डिलीवरी बॉयज होते हैं वो उन पे डिपेंड करता है उन्होंने वो ऑर्डर एक्सेप्ट करना है कि नहीं करना। तो आप देख रहे हो इसमें कोई भी एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयर रिलेशनशिप नहीं है, ये उनकी डिपेंड करता है वो कितने टाइम एक तरह से फ्री हैं और उस टाइम को उधर यूटिलाइज करके अपने पैसे कमाते हैं। जैसे उबर, उबर भी सेम चीज है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए बोला गया that includes worker not covered by the industrial dispute act 1947 या अदर प्रोविजंस। तो ये तीन डेफिनेशंस आपने याद रखनी है। उधर क्या हो सकता है, आपको इन तीनों डेफिनेशन के रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। जैसे कि आपको मैंने कल ही एक वीडियो में डिस्कस किया इंडस्ट्रियलाइजेशन के रिलेटेड, that industrialisation में एक क्वेश्चन आया था फिलिंग, मैच द फॉलोइंग, तो ये भी मैच द फॉलोइंग के तरीके से आ सकता है, ठीक है। Gig workers, platform worker and unorganised worker. अब इनका एक बोर्ड भी बनाया गया है जो इनके रिलेटेड काम करेगा, तो इसमें आपने याद रखना है that is N S S B, N S S B that is national social security board. अब इसमें क्या रहेंगे सर, पांच रिप्रेजेंटेटिव रहेंगे एग्रीगेटर्स के, पांच रहेंगे गिग वर्कर्स के, और director general of I ICICI, Five representative of state government और इसमें क्या रहेगी, एक तरह से कंट्रीब्यूशन रहेगी by the state government, central government and aggregator. तो ये जो चीज मैंने आपको बताई ना, ये आप सबने याद रखनी है इसमें सिंपली दैट इसमें एग्रीगेटर्स के पाँच रिप्रेजेंटेटिव हैं, पाँच gig workers and platform worker के रिप्रेजेंटेटिव हैं, डायरेक्टर जनरल के भी एक तरह से आपका जो है वो इसका हेड रहता है। तो ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। तो आज का सेशन इतना ही रखते हैं गाइस। तो यही था आपका सोशल सिक्योरिटी के रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे, जितने की भी ये सत्तर पेजों की Pdf थी, प्रॉपर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जो नए एड ऑन हुए, जो न्यू लॉज बने, न्यू रूल्स बने, वो मैंने आपको इधर बता दिए। होप सो यार आपको पता चल गया होगा क्या क्या हमने इसमें डिस्कस करना था। ग्रेचुटी के बारे में पढ़ा, आपका ईपीएफ के रिलेटेड हमने पढ़ा, ठीक है, और साथ में मैंने आपको उसके रिलेटेड भी बता दिया that is your maternity benefits. अब आपको मैंने ये भी बताया कि अगर आप प्रॉपर्ली Complete Course हमारा बाय करना चाहते हो, आप सिंपली आपको मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया, या आप कमेंट सेक्शन में जा सकते हो, उधर मैंने प्रोवाइड कर दिया, आप उधर से ज्वाइन कर सकते हो। हमारा कोर्स चल रहा है जहाँ पे आपको एक्सपीरियंस Faculty, एट फैकल्टीज आपको उधर नाइन टॉपिक्स कवर अप करा रही है। IG CLASSES का कोड यूज कर लेना, आपको फिफ्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो गाइस आज के लेक्चर इतने रखते हैं, तो मिलेंगे जल्द अपने नए सेशन में, तब तक आपसे अलविदा।